Guys, English सीखने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होते हैं practice और ट्रांसलेशन की। और अगर हम बात करें हिंदी मीडियम के स्टूडेंट की, तो उनके लिए तो ये बहुत ज़रूरी हो जाते हैं कि वह हिंदी से english ट्रांसलेट करें चीज़ों को। तो ऐसा करने के लिए हमारे पास Sentence हिंदी में होने चाहिए, प्लस उसे सही ट्रांसलेट कर रहे हैं या नहीं ये भी हमें पता होना चाहिए। तो गाइज, इन सारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। ऐसे Sentences का कलेक्शन लेकर आई हूँ जो बहुत ही ज़्यादा इजी और बेसिक है। ऐसा इसलिए है कि आप बेसिक से स्टार्ट करेंगे तो आप स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ों को कवर कर पाएंगे। तो चलिए इसी के साथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे हमारा फर्स्ट Sentence है जो हम बहुत ही ज़्यादा यूज़ करते हैं, मैं आपको अच्छे से जानता हूँ। तो वो आपको नहीं जानता लेकिन आप उसे जानते हैं, तो आप उससे कहते हैं ना मैं आपको अच्छे से जानता हूँ, तो हम बोलेंगे I know you very well, I know you very well, मैं आपको अच्छे से जानता हूँ। आपको मेरा नंबर कैसे मिला? How did you get my number, how did you get my number. इसमें गुस्सा होने वाली क्या बात है? What's there to get angry, what's there to get angry. इंतज़ार कराने के लिए माफ़ी चाहता हूँ। Sorry to keep you waiting, sorry to keep you waiting, मतलब इंतज़ार कराने के लिए माफ़ी चाहता हूँ। मैं इसके सख्त खिलाफ हूँ, तो हम बोलेंगे I am dead set against it. किसी तरह से मैं बचा। I escaped somehow, I escaped somehow. यह उसकी गलती नहीं है। It's not his fault, it's not his fault. अपनी मुट्ठी खोलो। Unclench the fist, unclench the fist. वह थक रही है, मतलब वो दौड़ते दौड़ते भी थक रही होगी या चलते चलते भी थक रही होगी, तो हम बोल रहे हैं वह थक रही है, तो उसके लिए हम बोलेंगे she is tiring, she is tiring. उसे बेचैनी हो रही है। She is feeling uneasy, she is feeling uneasy. उल्टा जवाब देना बंद करो। अक्सर पेरेंट्स अपने बच्चों को डांटते हुए कहते हैं ना उल्टा जवाब देना बंद करो, तो बोलेंगे stop answering back, stop answering back. कानाफूसी मत करो। Don't whisper, don't whisper. तो मैं आज आप लोगों के लिए बहुत सारे Sentence हिंदी में लेकर आई हूँ जो आप लोगों को मेरे साथ practice करते हुए चलना है, क्योंकि आज का ये जो वीडियो है वो ट्रांसलेशन practice का ही है। मतलब हम ट्रांसलेशन की पूरी practice करने वाले हैं इस वीडियो में। जितना हम लोग जितना हम लोगों ने शुरू से सीखा है आज हम बोल बोल कर वो practice कर पाएंगे, ताकि हम देखेंगे कि हम उन Sentences को कितनी अच्छे से जानते हैं, कितना बोल सकते हैं, ताकि जब आपको English बोलने की बारी आए तो आप बीच में अटके ना, हिचकिचाए ना English बोलने के लिए। मैं उस बारे में कुछ नहीं जानती। I don't know anything about this, I don't know anything about this. क्या आपको सुनाई दे रहा है? Can you hear, Can you hear? तुमने तो मुझे डरा ही दिया। You scared me. You scared me. मैं भूतों से नहीं डरती। I am not afraid of ghost. I am not afraid of ghost. Afraid of, afraid of means डरना। जैसे कि आप ये भी बोलते होंगे मैं आपसे डरती हूँ, I am afraid of you. मैं आपसे नहीं डरती हूँ, I am not afraid of you. मतलब आप एक ही सेंटेंस से बहुत सारे सेंटेंस बना सकते हैं। अभी हम लोगों ने कौन सा सेंटेंस किया, मैं भूतों से नहीं डरती, तो उसके लिए हम लोगों ने बोला I am not afraid of ghost. अगर हमें बोलना हो मैं भूतों से डरती हूँ, I am afraid of ghost. मतलब एक सेंटेंस से आप बहुत सारे सेंटेंस को खुद ही ट्रांसलेट कर सकते हैं। जैसे आगे है मेरा पेट भरा हुआ है, तो हम बोलेंगे I am full, I am full, मेरा पेट भरा हुआ है। मैं स्टेशन के पास हूँ, I am near the station. या आप बोलना चाहें मैं स्कूल के पास हूँ, I am near the school. मैं बस स्टेशन के पास हूँ, I am near the bus station. मैं तुम्हारे घर के पास हूँ, I am near your home. तो इस तरह के सेंटेंस आप एक सेंटेंस से बहुत सारे सेंटेंस बनाइए, आपको बहुत ही अच्छे से english बोल पाइएगा। आगे है अपने जूते पहन लो, put on your shoes, put on your shoes. ये तो हम काफी यूज करते हैं ना, पुट ऑन योर शूज, अपने जूते पहन लो। उसने अपना फ्यूचर बर्बाद कर लिया। She has spoiled her future. She has spoiled her future. Guys मैं आपको पहले बता दूं, इस, इसमें हम लोग टेंस का डिस्कशन नहीं करेंगे क्योंकि टेंस का अगर डिस्कशन करने जाए तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। अगर आप english में कन्वर्सेशन करना सीखना चाहते हैं तो उसके, उसके लिए आपका टेंस स्ट्रांग होना चाहिए। अगर आप जानते हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर आप नहीं जानते तो मैंने बहुत सारे टेंस के वीडियो अपलोड किए, आप चाहे वो तो देख सकते हैं। जैसे हमारा नेक्स्ट है, वह मेरी सुनता नहीं है। He does not listen to me. He does not listen to me. क्या कर रहे हो तुम अभी, या अभी तुम क्या कर रहे हो, दोनों सेंटेंस एक ही है। क्या कर रहे हो तुम अभी या अभी तुम क्या कर रहे हो। What are you doing now. What are you doing now. कोई आ रहा है। Someone is coming. Someone is coming. तुम्हारा फोन आ रहा है। Your phone is ringing. यहाँ पे हम लोगों ने बोला कोई आ रहा है, तो कोई आ रहा है यानी कि पर्सन कोई आ रहा है, चल कर आ रहा है, तो चल कर आने के लिए हम कमिंग बोलेंगे। लेकिन यहाँ पे हम लोगों ने बोला तुम्हारा फोन आ रहा है, यानी कि फोन चल के नहीं आ रहा, फोन बज रहा है। अक्सर किसी का फोन में किसी का कॉल आता है तो हम उसको फोन देते हुए कहते हैं ना, लो तुम्हारा फोन आ रहा है या तुम्हारा कॉल आ रहा है, तो उसके लिए हम बोलेंगे your phone is ringing. Your phone is coming नहीं, योर फोन इज रिंगिंग। मैंने उसे सब कुछ बता दिया। I told him everything. I told him everything. मेरा मन नहीं है इस काम को करने का। I don't feel like doing this work. हम मन नहीं है बोल रहे हैं ना, मन नहीं है के लिए आप फील लाइक का भी यूज़ कर सकते हैं या विलिंग टू का भी यूज़ कर सकते हैं।
तो हम लोगों ने पहले यूज किया I don't feel like doing this work या फिर I am not willing to do this work. दोनों का मतलब एक ही है कि मेरा मन नहीं है इस काम को करने का। तुम इतने परेशान क्यों हो? Why are you so worried? Why are you so worried? उसे सब समझ आ गया। He understood everything. He understood everything. ये पास्ट की बात हम किए ना कि उसे सब समझ में आ गया, इसलिए हम लोगों ने वर्ब का सेकेंड फॉर्म यूज किया, यानी कि ये पास्ट इंडेफिनिट का। He understood everything. इस ड्रेस को पहन कर देखो। Try this dress on. पहन कर, किसी चीज को पहन कर देखने के लिए हम ट्राई ऑन का यूज करते हैं, इसीलिए ट्राई दिस ड्रेस ऑन। पापा ऑफिस से आ गए हैं। Father has come from office. अक्सर पापा ऑफिस से आते हैं तो बच्चे अपनी माँ से बोलते हैं ना कि पापा ऑफिस से आ गए हैं, तो बोलेंगे father has come from office. डरो मत, भूत नाम की कोई चीज नहीं होती, तो हम बोलेंगे there is no such thing as ghost. There is no such thing as ghost. आजकल हर कोई english सीख रहा है। Nowadays everything is learning English. Nowadays आजकल के लिए हम लोग नाउअडेज यूज किए। हर कोई के लिए एवरीवन, एवरीवन के साथ हेल्पिंग वर्ब इज हम लोगों ने यूज किया। Nowadays everyone is learning English. मैंने ऐसा नहीं कहा। I did not say that. I did not say that. आप अपने आप को समझते क्या हो? What do you understand yourself? What do you understand yourself? चिंता मत करो, समझो हो गया। आप किसी को कोई काम करने के लिए देते हैं तो वो दूसरा व्यक्ति आपको बोलता है ना, चिंता मत करो, समझो हो गया, तो बोलेंगे don't worry, consider it done. समझो हो गया के लिए आप कंसिडर इट डन का यूज कर सकते हैं। Don't worry, consider it done. खाना अभी तक तैयार नहीं है। Food is not ready yet. Food is not ready yet. कौन आया? Who came? Who came? कौन आया? वह अभी तक नहीं आया है। He did not come yet. He did not come yet. अभी तक हम बोल रहे हैं ना, इसीलिए येट का यूज कर रहे हैं। यहाँ भी हम लोगों ने खाना अभी तक नहीं हुआ है तो अभी तक के लिए येट का यूज किए। यहाँ भी वह अभी तक नहीं आया है तो अभी तक के लिए यहाँ भी हम लोगों ने एट का यूज किया। मुझे देर हो रही है, I am getting late. या आपको बोलना हो उसे देर हो रही है, शी इज गेटिंग लेट। क्या आपको देर हो रही है? Are you getting late. हमें देर हो रही थी। अगर आपको पास्ट में बोलनी हो हमें देर हो रही थी तो बोलेंगे वी वर गेटिंग लेट। तो एक ही सेंटेंस हम लोगों ने कई सारे सेंटेंस बनाए, तो इसी, तो इसी तरह से आपको भी बहुत सारे सेंटेंस बनाने होंगे। तो गाइज आप लोग मेरे साथ practice करते करते चलिए, तभी आप सेंटेंस को बोल पाइएगा, प्रैक्टिकली यूज कर पाए। आपको मेरे साथ practice ही करनी पड़ेगी, तभी आप किसी से कन्वर्सेशन कर पाएंगे english में। जैसे कौन कौन आएगा, हु ऑल विल कम। मैंने डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स वाले वीडियो में कौन कौन के लिए हम मैंने आपको बताया था हु ऑल का यूज किया जाता है, तो कौन कौन आएगा, हु ऑल विल कम।
वह दो दिन से यहाँ है। He has been here for two days. He has been here for two days. मैंने मजाक में कहा। I said it in joke. I said it in joke. ध्यान से, खाना गर्म है। Be careful, food is hot. Be careful, food is hot. कुछ साल इंतजार करो। Wait for a few years. Wait for a few years. बाकी सब मैं संभाल लूँगा। I take care of the rest. I take care of the rest. यह बात सच हो सकती है। This may be true. This may be true. ये भी हम काफ़ी यूज करते हैं अपनी डेली लाइफ सेंटेंसेस में। सबको ऐसा ही लगता है। Everybody thought so. Everybody thought so. यह बात फिर से मत कहना। Don't say this again. Don't say this again. तुम्हें बहुत देर हो गई है। You are too late. You are too late. अगर मैं ना आऊँ तो? What if I don't come? What if I don't come? What if W H family words है। What if I don't come? अगर मैं ना आऊँ तो? समय पर पहुंच जाना। Reach on time. Reach on time. बोलो कब जाना है। Tell me when to go. Tell me when to go. आज रात यहीं आराम करो। Take rest here tonight. Take rest here tonight. यह थोड़ा महंगा है। It's a little expensive. It's a little expensive. कहीं और चलो। Let's go anywhere. Let's go anywhere. आओ हम चाय पीते हैं। Come let us take tea. Come let us take tea. तुम अभी तक जाग रहे हो। You are still awake. अक्सर पेरेंट्स अपने बच्चों को बोलते हैं कि जाओ सो जाओ, लेकिन फिर भी बच्चा अभी तक जागता है, फ़ोन चलाता है, तो पेरेंट्स आके बोलते हैं ना तुम अभी तक जाग रहे हो, तो बोलेंगे you are still awake. अब सोने का समय हो गया है। It's time to go to bed. It's time to go to bed. ज़्यादा देर तक जागना नहीं। Don't stay up too late. Don't stay up too late. Light आ गई है। Power is back on. Power is back on. यह मेरा पहला प्रयास है। This is my first attempt. This is my first attempt. मैं इससे बाहर हूँ। I am out of this. I am out of this. इसकी बड़ी मांग है। It's very demanding. It's very demanding. कोई चीज़ बहुत ज़्यादा बिकने लगती है ना, तो हम अक्सर बोलते हैं ना वो चीज़ की बड़ी मांग है, तो हम बोलेंगे इट्स वेरी डिमांडिंग. इसकी बड़ी मांग है। जो तुम्हें करना है करो। जो करना है करो। किसी को हम गुस्से में बोलते हैं ना तुम्हें जो करना है करो, तो उसके लिए हम बोलेंगे do whatever you want. Do whatever you want. उसकी गलती नहीं है। It's not her fault. It's not her fault. अपनी बुरी आदतों को छोड़ दो। Leave all your bad habits. Leave all your bad habits. दूसरों की नकल मत करो। Don't copy others. Don't copy others. तुम हमेशा मुझे रुलाते हो। You always make me cry. You always make me cry.
यह क्या तरीका है? What is this way? What is this way? यह क्या तरीका है? मुझे अच्छे से याद है। I remember it well. मुझे अच्छे से याद है। I remember it well. सब गंदा लग रहा है। Everything looks dirty. Everything looks dirty. क्या देखे? What to see? What to see? क्या आप जा रहे हैं? Are you going? क्या आप जा रहे हैं? Are you going? मुझे दोनों पसंद है। I like both. I like both. मैं अभी तक जितने भी सेंटेंस आप लोगों को बताई हूँ वो सारे आप अपनी डेली लाइफ में यूज करते ही होंगे, कभी ना कभी तो यूज करते ही होंगे। तो आप मेरे साथ practice कीजिए। तो जो आप हिंदी में सेंटेंस बोलते हो उसे English में बोलिए, तो देखिए आपकी English कितनी इंप्रूव होती है। जैसे मैं आऊँगा, किसी से आप पूछते हो ना कि क्या तुम आ रहे हो, तो वो रिप्लाई करता है मैं आऊँगा, I will come, I will come. आप I will come भी बोल सकते हैं, I will come भी बोल सकते हैं, दोनों एक ही है। मैं जाऊंगा, I will go या I will go. मैं भाग लूंगा, I will attend, I will attend. आ वाले जो की है ना, ये सब फ्यूचर में है। मैं आऊंगा, मैं जाऊंगा, मैं भाग लूंगा, मैं खाऊंगा, मैं सोऊंगा, ये सारे फ्यूचर है जिसमें आपको विल लगाने पड़ेंगे। भोजन परोसे, serve the food, serve the food. चुप रहो, शट अप, चुप रहो, शट अप। मैं तैयार नहीं हूँ, I am not ready, I am not ready. अब क्या, what now, अब क्या, what now. आगे क्या, what next, आगे क्या, what next. क्या करे, what to do, क्या करे, what to do. क्या तुम पागल हो, are you mad, are you mad. यह साफ है, that's neat, that's neat. साफ के लिए नीट का यूज किया गया है, क्लीन का नहीं यूज किया, नीट का यूज किया, क्योंकि नीट मीन्स भी साफ होता है। That's neat. खुद पर नियंत्रण रखो, control yourself, control yourself. क्या आप वहां है, are you there, are you there. इसे सही करे, do it right, do it right. मैं तुमसे नफरत करता हूँ, I hate you, I hate you. मुझे यह पसंद है, I love it, I love it. मुझे यह मुश्किल लगता है, I find it difficult, I find it difficult. मैंने कर लिया, I am done, I am done. मैं डरा हुआ हूँ, I am scared, I am scared. क्या यह अच्छा है, is it good. आप किसी से एडवाइस लेते हुए पूछते हो ना, क्या यह अच्छा है, is it good. क्या यह तुम्हारा है, is it yours. क्या यह तुम्हारा है, is it yours. तैयार हो जाओ, गेट रेडी। तैयार हो जाओ, गेट रेडी। तुम गलत हो, you are wrong. तुम गलत हो, you are wrong. तुम नहीं, not you. तुम नहीं, not you.
वह दयालु है, he is kind. वह दयालु है, he is kind. वह ईमानदार है, he is honest. वह ईमानदार है, he is honest. शांति बनाए रखे, कीप काम। शांति बनाए रखे, कीप काम। मुझे देखने दो, let me सी। मुझे देखने दो, let me सी। मूर्ख मत बनो, don't be silly. मूर्ख मत बनो, don't be silly. बहुत देर हो चुकी है, it's too late. It's too late. जल्दी करो, हरी अप। जल्दी करो, हरी अप। कोई जानकारी नहीं, नो आइडिया। कोई जानकारी नहीं, नो आइडिया। क्या बेवकूफ़ी है, how stupid. क्या बेवकूफ़ी है, how stupid. उसे विदा करो, सी हिम ऑफ। उसे विदा करो, सी हिम ऑफ। चुप रहो, कीप मम। चुप रहो, कीप मम। हमारे सामने कोई ज़्यादा बोलने लगता है ना तो हम बोलते हैं ना चुप रहो, बहुत ज़्यादा बोल रहे हो तुम, चुप रहो। तो चुप रहो के लिए हम बोलेंगे कीप मम। मेरा विश्वास करो, ट्रस्ट मी, या फिर मुझ पर विश्वास करो, बिलीव मी भी बोल सकते हैं, ट्रस्ट मी भी बोल सकते हैं। मुझे वापस कॉल करना, कॉल मी बैक। मुझे वापस कॉल करना, कॉल मी बैक। मुझ पर एक एहसान करना, do me a favour. मुझ पर एक एहसान करना, do me a favour. मुझे समझ नहीं आ रहा है, I don't understand. मुझे समझ नहीं आ रहा है, I don't understand. रहने भी दो, फॉरगेट it. रहने भी दो, फॉरगेट it. मेरे साथ पंगे मत लो, don't mess with me. मेरे साथ पंगे मत लो, don't mess with me. संपर्क में रहना, कीप इन टच। संपर्क में रहना, कीप इन टच। आँख मत मारो, don't wink. आँख मत मारो, don't wink. ध्यान रहे, वॉच आउट। ध्यान रहे, वॉच आउट। कोई बात नहीं, नेवर माइंड। कोई बात नहीं, नेवर माइंड। जुबान संभाल के, माइंड योर लैंग्वेज। जुबान संभाल के, माइंड योर लैंग्वेज। पहले आप, यू फर्स्ट। पहले आप, यू फर्स्ट। मेरी दावत, माई ट्रीट। मेरी दावत, माई ट्रीट। शुभ लाभ या सौभाग्य है। अक्सर कोई एग्जाम देने जाता है ना तो हम उससे बोलते हैं ना, english में हम बोलते हैं गुड लक, तो गुड लक को हिंदी में बोलेंगे शुभ लाभ। अब बहुत सारे सेंटेंस ऐसे होते हैं जिन्हें हिंदी में तो हमें पता होती है लेकिन english में नहीं पता होता है, और बहुत सारे सेंटेंस ऐसे होते हैं जिन्हें english में हमें पता होती है बट उसकी हिंदी क्या होती है वो हमें नहीं पता होती है। तो शुभ लाभ को हम बोलेंगे गुड लक या सौभाग्य है गुड लक। मेरे पीछे आओ, फॉलो मी। मेरे पीछे आओ, फॉलो मी। उसके पीछे जाओ, फॉलो हिम। उसके पीछे जाओ, फॉलो हिम। कितना, how much. कितना, how much. कितने, how many.
कितने, how many. बहुत ही छोटा सेंटेंस है, लेकिन अक्सर स्टूडेंट इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि कितने मीन्स क्या होता है और कितना मीन्स क्या होता है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना। जब आपको कितना बोलना होगा तो how much बोलिएगा, जब आपको कितने बोलने होंगे तो how many बोलिएगा। क्लियर? आपके बाद आफ्टर you, आपके बाद आफ्टर you. मजे करो, have fun. मजे करो, have fun. इतना लंबा समय, सो लॉन्ग टाइम। इतना लंबा समय, सो लॉन्ग टाइम। जाने दो, let it go. जाने दो, let it go. मैं अस्वीकार करता हूँ, I decline. मैं अस्वीकार करता हूँ, I decline. मैं वादा करता हूँ, I promise. मैं वादा करता हूँ, I promise. आप कैसे हैं? How are you. अक्सर हम किसी से फ़ोन में बात करते हैं या बहुत दिन बाद किसी से मिलते हैं तो हम हम उससे पूछते हैं आप कैसे हैं, तो हम बोलेंगे how are you. समय समाप्त, टाइम्स अप। समय समाप्त, टाइम्स अप। मैं परेशानी में हूँ, I am in trouble. I am in trouble. कृपया बैठ जाए, please be seated. Please be seated. कृपया बैठ जाए। मैं खो गया हूँ, I am lost. मैं खो गया हूँ, I am lost. मैं घर पर हूँ, I am home. मैं घर पर हूँ, I am home. क्या चल रहा है? What's going on. क्या चल रहा है? What's going on. तुम कहाँ थे? Where were you. Where were you. तुम कहाँ थे? क्या मैंने आपको सही समझा? Did I get you right. Did I get you right. क्या मैंने आपको सही समझा? इसे दिल पर मत लो। Don't take it to heart. Don't take it to heart. मुझे नींद आ रही है। I am getting sleepy. मुझे नींद आ रही है। I am getting sleepy. मुझे नहीं पता, या फिर आपको बोलना हो मुझे नहीं मालूम। I don't know. I don't know. उसे गाली मत दो। Don't abuse him. उसे गाली मत दो। Don't abuse him. मुझे नहाने दो। Let me take bath. Let me take bath. मुझे नहाने दो। कल मिलते हैं। See you tomorrow. कल मिलते हैं। See you tomorrow. मैं छोड़ता हूँ। I quit. अपने दिमाग का इस्तेमाल करो। Use your brain. अपने दिमाग का इस्तेमाल करो। Use your brain. मैं समझ गया। आई सी। मैं समझ गया। आई सी। ये सी मतलब देखना नहीं, समझना हम लोग यूज किए। मैं समझ गया। आई सी। मैं अविवाहित हूँ। I am single. अविवाहित मतलब शादीशुदा नहीं होना। मैं अविवाहित हूँ। I am single.
मुझे ऐसा लगता है I think so. मुझे ऐसा लगता है I think so. बहाने मत बनाओ Don't make excuses. बहाने मत बनाओ Don't make excuses. मुझे घर छोड़ दो Drop me home. मुझे घर छोड़ दो Drop me home. I hope guys मैंने जितने भी सेंटेंस आप लोगों को बताया, आप लोगों ने मेरे साथ बोल बोल कर practice किया होगा। अगर आप लोगों ने बोल बोल कर practice किया है तो हंड्रेड परसेंट आपकी english इंप्रूव होगी ही, क्योंकि अक्सर हम conversation में इस तरह के सेंटेंस बोलते रहते हैं। गाइस ये वाला जो सेंटेंस है ना, ये बहुत ही बेसिक वाले सेंटेंस है, ताकि ये बेसिक आपको अच्छे से समझ आ जाए। इसके बाद हम दो दो सेंटेंसेस को कनेक्ट करेंगे और भी सेंटेंस लेंगे किसी पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड। तो वीडियो आपको कैसी लगी वीडियो को कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और जो आपके फ्रेंड्स रिलेटिव जो english सीखना चाहते हैं उन्हें शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग।